हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे pardeep narwal के बारे में। प्रदीप Profession से एक कबड्डी प्लेयर हैं और लोग pardeep narwal को प्रो कबड्डी लीग टूर्नामेंट में पटना पायरेट्स टीम में खेलने की वजह से जानते हैं। pardeep narwal kabaddi में एक रेडर की तरह जाने जाते हैं क्योंकि वो बड़ी आसानी से अपोजिट टीम में रेड करके पॉइंट्स कर लेते हैं। प्रदीप एक Professional kabaddi player हैं और साल दो हज़ार सोलह में जब प्रदीप प्रदीप को इंडिया की कबड्डी टीम में सेलेक्ट किया गया था तब वो इंडिया के सबसे यंग प्लेयर थे जो कि इंडिया की इंटरनेशनल टीम के लिए सेलेक्ट हुए थे। तो दोस्तों आइए अब अच्छे से जानते हैं pardeep narwal के बारे में। प्रदीप का जन्म सोलह फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को सोनीपत हरियाणा में हुआ था और उनके जन्म के हिसाब से उनका ज़ोडिएक साइन एक्वारिस है। प्रदीप जब सात साल के थे तभी उनके अंकल रविंद्र नरवाल ने उनको पहली बार कबड्डी के बारे में बताया था। उसके बाद केवल आठ साल की उम्र में प्रदीप ने स्कूल के अंडर ग्यारह कबड्डी टीम में पार्टिसिपेट किया। फिर बारह साल की उम्र में प्रदीप ने हरियाणा कबड्डी एकेडमी ज्वाइन कर लिया और वहां से उन्होंने कबड्डी के सारे बेसिक्स सीखे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं pardeep narwal के फिजिकल स्टैट्स और फैमिली के बारे में। प्रदीप की हाइट पाँच फीट दस इंच है और उनका वेट लगभग अस्सी किलो है। अगर हम प्रदीप की फैमिली की बात करें तो उनके पापा का नाम धर्मेल नरवाल है और उनकी मां का नाम बीरमती देवी है। pardeep narwal एक मैरिड इंसान है और उनकी Wife का नाम स्वाति बेनीवाल है। आइए अब हम जानते हैं pardeep narwal की सैलरी और नेटवर्थ के बारे में। प्रदीप की सैलरी और नेटवर्थ की बात करें तो प्रदीप को केवल प्रो कबड्डी लीग से ही हर साल साठ लाख रुपए मिलते हैं और प्रदीप पिछले चार साल से प्रो कबड्डी लीग खेल रहे हैं। इस हिसाब से प्रदीप की नेटवर्थ तीन करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। आइए अब हम देखते हैं pardeep narwal के करियर और अचीवमेंट के बारे में। pardeep narwal को लोग डुबकी किंग के नाम से भी जानते हैं क्योंकि प्रदीप कबड्डी खेलने की स्टाइल में डुबकी लगा के अपोजिशन टीम से बच के आ जाते हैं। pardeep narwal ने अपने करियर में कबड्डी सीखना और खेलना तो बारह साल की उम्र में ही शुरू कर दिया था। उसके बाद एयरफोर्स टीम के कोच की नज़र प्रदीप पे पड़ी और उन्होंने प्रदीप को एयरफोर्स की तरफ से नेशनल में खेलने का मौका दिया और प्रदीप ने फिर एयरफोर्स की टीम को नेशनल चैंपियनशिप भी जितवा दी। फिर साल दो हज़ार पंद्रह में pro kabaddi league second season में प्रदीप को पहली बार बेंगलोर बुल्स टीम ने खरीदा, लेकिन उस साल प्रदीप को ज़्यादा मैच खेलने का मौका नहीं मिला। उसके बाद प्रदीप को पी के एल के थर्ड सीजन में पटना पायरेट्स टीम ने खरीदा और प्रदीप ने एक सौ इक्कीस पॉइंट करके पटना पायरेट्स टीम में अपनी जगह पक्की कर ली और इसी साल पहली बार पटना पायरेट्स ने प्रो कबड्डी लीग टूर्नामेंट भी जीता। फिर प्रो कबड्डी लीग के सीज़न फोर और सीज़न फाइव में प्रदीप पटना पायरेट्स के कैप्टन बने और उन्होंने दोनों सीज़न पटना पायरेट्स को जिता दिए और यहीं से pardeep narwal को कबड्डी में काफ़ी पॉपुलैरिटी भी मिली। तो दोस्तों ये थी कुछ बातें pardeep narwal के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। देखने के लिए धन्यवाद।